नमस्कार, मैं प्रिया। आज है छह नवंबर। चले जानते हैं बिहार की पच्चीस बड़ी खबरों को। राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन संस्थान ने निकाली सरकारी नौकरियां। केंद्रीय गृह मंत्रालय के अधीन राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन संस्थान ने एक नया भर्ती विज्ञापन जारी कर दिया है। बीते दिन जारी किए गए विज्ञापन के अनुसार संस्थान द्वारा health adaptation and resilience advancing strategies knowledge and capability project में प्रोजेक्ट ऑफिसर असिस्टेंट और मल्टीटास्किंग सपोर्ट स्टाफ के पदों पर भर्ती के लिए आवेदन आमंत्रित किए जा रहे हैं। आवेदन के इच्छुक उम्मीदवार संस्थान की official website N I D M dot G O V dot I N पर उपलब्ध कराए गए एप्लीकेशन फॉर्म के माध्यम से आवेदन कर सकते हैं। आवेदन की अंतिम तारीख पच्चीस नवंबर दो हज़ार बीस तय की गई है। बिहार के Bodhgaya जिले के थाई मठ में आपको देखने को मिलेगा बहुत कुछ खास। Bodhgaya के सभी मठों में से थाई मठ अपनी असाधारण वास्तुकला और तेजस्वी सुंदरता के लिए खड़ा है। इसमें एक ढलानदार छत है जो सुनहरी टाइलों से ढकी है। थाई मंदिर में भी मठ में भगवान बुद्ध की पच्चीस मीटर ऊंची कांस्य प्रतिमा है। यह जगह शांति के साथ खत्म हो गई है और यह एकांत साधकों के लिए आदर्श है और जो शहर के जीवन से एक विराम की तलाश कर रहे हैं। पर्यटकों को यह सलाह दी जाती है कि जब भी आप Bodhgaya जाए, थाई मठ का दर्शन करने जरूर जाए। तीसरे चरण के चुनाव प्रचार पर लगा पूर्ण विराम। बिहार विधानसभा चुनाव अब अपने आखिरी पड़ाव की तरफ बढ़ गया है। इसी क्रम में दो चरणों के सफलतापूर्वक मतदान के बाद तीसरे चरण के मतदान की तैयारी जारी है। हालांकि सभी पार्टियों की तरफ से जारी जनसभाओं और प्रचार प्रसार पर बीते दिन रोक लगा दी गई है, जिसके तहत बीते शाम को प्रचार प्रसार रोक दिए गए हैं। वहीं तीसरे चरण का मतदान सात नवंबर को करवाया जाएगा। वहीं दस नवंबर को मतगणना होगी, जिसमें कुल मिलाकर बारह सौ चार उम्मीदवार चुनावी मैदान में अपनी किस्मत आजमाएंगे। आपको बता दें, कुल मिलाकर पंद्रह जिलों के अठहत्तर सीटों के लिए मतदान करवाया जाना है। वहीं तीसरे चरण के मतदान के पहले बीते दिन सभी प्रमुख राजनीतिक दलों और उम्मीदवारों ने चुनाव प्रचार को लेकर अपनी पूरी ताकत झोंक दी थी। बिहार में कोरोना प्रभावितों की संख्या पहुंची दो लाख बीस हजार के पार। बिहार में कोरोना प्रभावितों की संख्या में गिरावट देखने को मिल रही है। स्वास्थ्य विभाग की तरफ से बीते दिन के पिछले चौबीस घंटे में जारी किए गए आंकड़ों के अनुसार कुल मिलाकर सात सौ इकतालीस नए मरीजों की पुष्टि की गई है, जिसके बाद प्रभावितों की संख्या बढ़कर दो लाख बीस हजार दो सौ छियालीस पर पहुंच गई है। जिसके बाद प्रभावित जिलों की संख्या की बात करें तो अररिया में सत्ताईस, अरवल में सात, औरंगाबाद में सोलह, बांका में आठ, बेगूसराय में बारह, भागलपुर में बारह, भोजपुर में ग्यारह, बक्सर में नौ, दरभंगा में छह, पूर्वी चंपारण में सत्रह, गया में बत्तीस, गोपालगंज में एक, jamui में सात, jehanabad में ग्यारह, kaimur में चार, कटिहार में ग्यारह, khagaria में चार, kishanganj में छह, lakhisarai में दस, मधेपुरा में चौदह, मधुबनी में चौदह, मुंगेर में उन्नीस, मुजफ्फरपुर में तीस, nalanda में सैंतीस, nawada में उन्नीस, Patna में एक सौ नवासी, purnea में चौवालीस, rohtas में चौबीस, saharsa में उन्नीस, samastipur में नौ, saran में बीस, shiekhpura में दस, सीतामढ़ी में तीन, सिवान में बारह, supaul में सत्ताईस, vaishali में चार, पश्चिम चंपारण में चौबीस मामले सामने आए हैं।
बिहार पुलिस सिपाही भर्ती के लिए सात दिसंबर से शुरू होगी शारीरिक दक्षता परीक्षा। बिहार पुलिस में सिपाही के पद पर बहाली के लिए शारीरिक दक्षता परीक्षा इस साल दिसंबर में आयोजित किए जाएंगे। केंद्रीय चयन परिषद ने इसके लिए नई तारीख का ऐलान कर दिया है। शारीरिक दक्षता परीक्षा का आयोजन Patna हाई स्कूल के मैदान में किया जाएगा। यह परीक्षा सात दिसंबर से शुरू होने वाली है, जो कि तीस जनवरी दो हजार इक्कीस तक जारी रहेगी, जिसके लिए अभ्यर्थियों को अलग अलग तारीखों पर बुलाया गया है। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें, कुछ समय पहले बिहार सरकार ने बहाली के लिए ग्यारह हजार आठ सौ अस्सी पदों के लिए बहाली निकाली थी। इसके लिए लिखित परीक्षा पहले ली जा चुकी है। पहाड़ों पर हो रही बर्फबारी के कारण बिहार में गिरा पारा। पहाड़ों पर बर्फबारी होने के कारण मैदानी हिस्सों में इसका असर साफ तौर पर दिखने लगा है। उत्तरी पश्चिम दिशा में बारह से सोलह किलोमीटर चलने वाली सर्द और शुष्क हवाओं की वजह से Patna में भी तापमान में गिरावट देखने को मिल रही है, जिससे ठंड का एहसास लोगों को अब होने लगा है। Patna के अधिकतम और न्यूनतम तापमान औसत से नीचे रिकॉर्ड किए गए हैं। इसके साथ ही तपिश कम हो गई है, जिससे लोगों को सर्दी का एहसास हो रहा है। मौसम विभाग की माने तो पश्चिमी विभोक्ष की वजह से पहाड़ों में बारिश और बर्फबारी हो रही है। गुरुवार को गया का अधिकतम तापमान तीस दशमलव पांच और न्यूनतम तापमान तेरह दशमलव दो डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया। वहीं गुरुवार को ही Patna का अधिकतम तापमान तीस दशमलव छह और न्यूनतम तापमान सोलह दशमलव चार डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया। भागलपुर में लोगों से लदी नाव नदी में पलटी। भागलपुर जिले के नवगछिया के तिनडंगा दियारा में बीते दिन सुबह सुबह बड़ा हादसा हुआ, जहां नवगछिया के दियारा में पचास लोगों से ऊपर भरी नाव गंगा नदी में डूब गई। हादसे में कई लोगों के जान गंवाने की खबर भी सामने आई है। हालांकि कुछ लोग लापता भी है। वहीं कुछ लोग तैरकर अपनी जान बचाने में सफल रहे। स्थानीय लोगों को जैसे ही नाव पलटने की जानकारी मिली, वैसे ही सभी लोग बचाव कार्य में जुट गए थे। मिली जानकारी के अनुसार नाव पर सवार होकर सभी लोग नदी पार करके खेती के लिए जा रहे थे। इसी दौरान यह हादसा हो गया। स्थानीय गोताखोर ने भी लोगों की तलाश की। बिहारी पहचान में आज हम बात करेंगे शत्रुघ्न सिन्हा की। अपने खामोश डायलॉग के लिए घर घर में पहचाने जाने वाले शत्रुघ्न सिन्हा का जन्म बिहार की राजधानी Patna में नौ दिसंबर उन्नीस सौ पैंतालीस को हुआ था। शत्रुघ्न सिन्हा को शॉटगन और बिहारी बाबू के नाम से भी जाना जाता है। सिन्हा बिहार के बॉलीवुड के पहले अभिनेता थे। सिन्हा ने प्रेम पुजारी में एक छोटी भूमिका के साथ अपने बॉलीवुड करियर की शुरुआत की थी। उन्नीस सौ छिहत्तर में कालीचरण के बाद वो बॉलीवुड में एक बड़े स्टार बन गए। उन्होंने विश्वनाथ, जानी दुश्मन, दोस्ताना, क्रांति, नसीब जैसी कई फिल्मों में। दशरथ मांझी के बाद कैनाल मैन पर बनेगी डॉक्यूमेंट्री फिल्म। दशरथ मांझी के जीवनी पर बने फिल्म के बाद अब रूपसपुर गांव निवासी फिल्म मेकर धर्मवीर भारती के द्वारा चर्चा में आए कैनाल मैन लौंगी भुइया पर एक डॉक्यूमेंट्री फिल्म बनाने का मन बना चुके हैं। आपको बता दें, लटुआ पंचायत के कोठलवा गांव के रहने वाले लौंगी भुइया ने अपने तीस साल के अथक प्रयास से गांव तक खेतों में पानी पहुंचाने के लिए चार किलोमीटर तक एक नहर को खोद दिया था। फिल्म डायरेक्टर ने इस बाबत कहा कि अखबार और चैनलों के माध्यम से लौंगी भुइया के बारे में जानकारी मिली तो हम लोगों ने अपनी टीम के साथ कोठलवा गांव पहुंचकर डॉक्यूमेंट्री फिल्म बनाने की सोची और ट्रेलर की लॉन्चिंग कर चुके हैं।
nawada जिले में कई विकास कार्यों पर लगाई गई रोक। nawada जिले में विकास कार्यों पर ग्रहण लगता दिखाई दे रहा है। विवादित जमीन पर निर्माण कार्य को लेकर उच्च न्यायालय ने सदर प्रखंड के बुधौल गांव में निर्माणाधीन इंजीनियरिंग कॉलेज, जननायक कर्पूरी ठाकुर छात्रावास, A N M G N M college, उत्पाद विभाग आदि विभाग के कार्यालय के निर्माण कार्य पर रोक लगा दिया है। मिली जानकारी के अनुसार प्रशासन जिस जमीन को बिहार सरकार का मानकर काम करवा रही थी, उस जमीन को निचली अदालत ने रैयती करार दिया है। भारत के इतिहास में आज की तारीख कई कारणों से दर्ज। भारत के इतिहास में आज की तारीख कई कारणों से दर्ज है, जिसकी शुरुआत उन्नीस सौ तेरह से हुई थी। उन्नीस सौ तेरह में महात्मा गांधी ने दक्षिण अफ्रीका में रंगभेद की नीतियों के खिलाफ the great मार्च का नेतृत्व किया। उन्नीस सौ पचासी में बॉलीवुड अभिनेता संजीव कुमार ने दुनिया को अलविदा कह दिया था। दो हज़ार में ज्योति बसु ने लगातार तेईस वर्षों तक पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री रहने के बाद पद छोड़ा था। उन्नीस सौ उनसठ में भारतीय अभिनेता पुनीत इस्सर का जन्म आज ही के दिन हुआ था। वहीं साल दो हज़ार दस में सिद्धार्थ शंकर रॉय ने दुनिया को अलविदा कह दिया था। बिहार वासियों के नाम पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जारी किया पत्र। बिहार विधानसभा चुनाव के बीच प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बीते दिन बिहार वासियों के नाम एक पत्र जारी किया है, जिसके तहत उन्होंने एन डी ए द्वारा किए गए कामों का वर्णन किया। साथ ही उन्होंने लिखा कि आज इस पत्र के माध्यम से आपसे बिहार के विकास के लिए एन डी ए पर विश्वास बनाए रखने के लिए एन डी ए के संकल्प के बारे में बात करना चाहता हूं। उन्होंने कहा कि बिहार में लोकतंत्र के महापर्व के दौरान मतदाताओं के जोश ने हम सबको और अधिक उत्साह के साथ काम करने के लिए प्रेरित किया है। यह हम सबके लिए गर्व का विषय है और बिहार चुनाव का पूरा फोकस विकास पर केंद्रित रहा है। आप सब मौका दे, बिहार को नई ऊंचाइयों पर पहुंचाने का काम हम जरूर करेंगे। दुमका कोषागार मामले में Lalu Prasad Yadav की जमानत याचिका पर सुनवाई आज। चारा घोटाला मामले में राजद सुप्रीमो Lalu Prasad Yadav की जमानत याचिका पर आज सुनवाई होने वाली है। यह मामला दुमका कोषागार से अवैध निकासी से जुड़ा हुआ है, जिसकी सुनवाई सी बी आई की विशेष अदालत में होने वाली है। चारा घोटाले में सलाखों के पीछे बंद राष्ट्रीय जनता दल के सुप्रीमो और बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री Lalu Prasad Yadav को चाईबासा कोषागार मामले में पिछले नौ अक्टूबर को जमानत मिली थी। लालू ने चाईबासा ट्रेजरी केस में अपनी आधी सलाखों के पीछे रहने की अवधि को पूरा कर लिया है, लेकिन अभी दुमका ट्रेजरी मामले की सुनवाई बाकी है। दुमका कोषागार मामले में लालू प्रसाद की आधी सजा नौ नवंबर को पूरी होने वाली है। प्रचार खत्म होने से ठीक पहले नीतीश कुमार ने अपने आखिरी चुनाव होने की कही बात। बीते दिन तीसरे और आखिरी चरण के चुनाव प्रचार पर रोक लगा दिए गए हैं। वहीं अब सात नवंबर यानी कि कल मतदान करवाए जाएंगे। वहीं मतदान से ठीक पहले मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने भी बीते दिन एक के बाद एक कई जनसभाएं की, जहां उन्होंने सभी लोगों से भावुक होकर कहा कि यह चुनाव मेरा आखिरी चुनाव है, अंत भला तो सब भला। उन्होंने आगे कहा कि आज चुनाव प्रचार का आखिरी दिन है और सात नवंबर को चुनाव होने हैं, यह मेरा आखिरी चुनाव है।
तेजस्वी यादव ने राजद को बताया ए टू जेड की पार्टी। बिहार विधानसभा चुनाव के प्रचार को बीते शाम रोक दिया गया, जिसके बाद अब बिहार में विधानसभा चुनाव के तीसरे चरण पर मतदान का आयोजन करवाया जाना है। वहीं प्रचार प्रसार के आखिरी दिन बिहार की धरती पर लगभग सत्रह चुनावी जनसभाओं का आयोजन करवाया गया था। इसी क्रम में नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने भी मधेपुरा में जनसभा का संबोधन किया। वहीं उन्होंने कहा कि कुछ लोगों को यह गलतफहमी है कि राजद फलना जाति धर्म की पार्टी है, लेकिन शुरू से ही राजद ए टू जेड की पार्टी रही है, चाहे वो स्वर्ण जाति हो या पिछड़े समाज की जाति हो या दलित हो, महादलित हो, अल्पसंख्यक हो। विपक्ष की तरफ से यह फैलाया गया था ताकि हम कमजोर दिखे और जनता हमें वोट ना करे, लेकिन हम समाज के हर तबके के साथ चलने वाले पार्टी है, इसलिए हम ए टू जेड पार्टी है। चुनाव प्रचार के आखिरी दिन गरजे जे पी नड्डा। तीसरे चरण के चुनावी प्रचार का शोरगुल बीते दिन रुक गया है, वहीं अब सीधा मतदान की बारी है। इसी क्रम में बीते दिन कई दिग्गज नेता भी मैदान में एन डी ए के पक्ष में वोट मांगते देखे गए, जिसमें जे पी नड्डा का नाम भी शामिल है। आयोजित जनसभा में जे पी नड्डा ने जहां सभी लोगों से एन डी ए को वोट करने की अपील की, वहीं उन्होंने तेजस्वी यादव को भी निशाने पर लिया, जिसके तहत उन्होंने तेजस्वी यादव के दस लाख नौकरी के वादे पर निशाना साधते हुए कहा कि कोरोना काल में बिहार छोड़कर दिल्ली भागने, विधानसभा के सत्र में अनुपस्थित रहने तथा राजद के पंद्रह साल के शासनकाल में लोगों को राज्य से पलायन को मजबूर करने के लिए जंगल राज के युवराज को बिहार की जनता से माफी मांगनी चाहिए। चिराग पासवान ने बिहार चुनाव के बीच मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के हार की कही बात। बिहार में चुनाव अब अपने अंतिम पड़ाव में है, वहीं चुनाव प्रचार के बीच बयानबाजियों के बाजार भी बीते दिन गर्म नजर आए। इसी क्रम में बीते दिन लोजपा अध्यक्ष चिराग पासवान ने एक बार फिर से मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और तेजस्वी यादव पर निशाना साधा। वहीं इस दौरान उन्होंने नीतीश कुमार की हार तय बताया है, साथ ही उन्होंने तेजस्वी के भी हार की भविष्यवाणी कर दी है। मीडिया हाउस से बातचीत के दौरान चिराग ने कहा कि दस नवंबर के बाद नीतीश कुमार असंभव है। वहीं उन्होंने तेजस्वी के साथ शामिल होने के सवाल पर कहा कि असंभव, जैसा मैंने कहा कि असंभव नीतीश है, वैसे ही लोक जनशक्ति पार्टी के साथ महागठबंधन भी ऐसा कभी नहीं होगा। राजद प्रत्याशी की हरकत से नाराज होकर भड़के तेजस्वी यादव। बिहार विधानसभा चुनाव अब अपने अंतिम पड़ाव में है, वहीं प्रचार प्रसार के आखिरी दिन तेजस्वी यादव अपने ही प्रत्याशियों से नाराज होते नजर आए। मिली जानकारी के अनुसार बीते दिन तेजस्वी यादव samastipur के हाउसिंग बोर्ड ग्राउंड में राजद प्रत्याशी अख्तरुल इस्लाम शाहीन के समर्थन में रैली करने पहुंचे थे। रैली के दौरान मंच पर अव्यवस्था थी, जिसके कारण तेजस्वी ने नाराजगी जाहिर की। वह मंच पर भाषण के दौरान प्रत्याशी शाहीन मंच पर नहीं थे, जिसके बाद क्या था, तेजस्वी यादव मंच छोड़कर ही निकल गए। रणदीप सुरजेवाला ने नीतीश कुमार के हार स्वीकार करने की कही बात। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने तीसरे चरण के प्रचार प्रसार के आखिरी दिन इस साल अपने आखिरी चुनाव की बात कही, जिसके बाद बयानबाजियों का सिलसिला शुरू हो गया है। इसी क्रम में बीते दिन कांग्रेस की तरफ से जारी किए गए प्रेस कॉन्फ्रेंस में कांग्रेस नेता रणदीप सुरजेवाला ने अपना बयान जारी किया है, जिसके तहत उन्होंने कहा है कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार अपनी हार को स्वीकार कर चुके हैं। अब विकास, तरक्की और रोजगार की बात होगी। एन डी ए ने केवल धर्म के आधार पर चुनाव प्रचार करने की कोशिश की है।
प्रचार का शोर थमने के साथ ही सील हो गया बिहार नेपाल बॉर्डर। बिहार विधानसभा चुनाव के तहत दो चरणों का चुनाव खत्म हो चुका है। वहीं तीसरे चरण का प्रचार प्रसार भी रोक दिया गया है। वहीं चुनाव प्रचार पर पूर्ण विराम लगने के साथ ही बिहार नेपाल बॉर्डर को पूरी तरह से सील कर दिया गया है। बिहार और नेपाल को जोड़ने वाली रक्सौल सीमा की सुरक्षा में लगे एस एस बी के अधिकारी मनोज कुमार ने इस बात की जानकारी दी है। साथ ही यह भी बताया है कि चुनाव आयोग के निर्देश पर मतदान से अड़तालीस घंटे पहले सीमा को सील कर दिया जाएगा, जिसके बाद किसी भी व्यक्ति को प्रवेश करने की अनुमति नहीं होगी। आपको बता दें एस एस बी के जवान पूरी मुस्तैदी के साथ गश्त कर रहे हैं। अमेज़न एकेडमी ने फ्री ऑफ कॉस्ट कोर्स किया जारी। अमेज़न एकेडमी ने जे ई ई की तैयारी कर रहे छात्रों के लिए फ्री ऑफ कॉस्ट कोर्स की शुरुआत की, जिसके तहत अमेज़न ने कक्षा नौवीं से बारहवीं तक के छात्रों की बेहतर तरीके से तैयारी करवाने के लिए यह फैसला लिया है, जिसमें अमेज़न ने छात्रों को all India mock test series का विकल्प दिया है। साथ ही इस कोर्स में जे ई ई सिलेबस से जुड़े सवाल का प्रैक्टिस भी छात्रों को करवाया जाएगा। इसके साथ ही इस वेबसाइट के माध्यम से रोजाना जे ई ई टिप्स और ट्रिक्स दिए जाएंगे ताकि छात्रों को बेहतर कल के लिए तैयार किया जा सके, जिसके लिए अब कोई भी छात्र अमेज़न एकेडमी बीटा की साइट पर जाकर एनरोल कर सकता है। कोहली के स्ट्राइक रेट पर सहवाग ने उठाए सवाल। I P L में विराट कोहली की शानदार बल्लेबाजी देखने को नहीं मिली है। वहीं अब उनकी स्ट्राइक रेट को लेकर भारतीय टीम के पूर्व खिलाड़ी वीरेंद्र सहवाग ने अपनी प्रतिक्रिया दी है और उनकी पारियों पर सवाल उठाया है, जिसके तहत उन्होंने कहा कि विराट ही कारण है जिस वजह से टीम इस सीजन में मुसीबत में फंसती नजर आ रही है। उन्होंने कहा कि विराट कोहली को लेकर अपने गियर जल्दी बदलने की जरूरत है। वो बीस से पच्चीस गेंद ले लेते हैं और अपने गियर को बदलने में, और जब तक वो बदलते हैं तब तक आउट हो जाते हैं, तो टीम मुसीबत में पड़ जाती है। दिल्ली कैपिटल्स के खिलाफ मैच में यही देखने को मिला है। अब आइए जानते हैं सराफा बाजार और पेट्रोल डीजल के क्या थे भाव। अगर हम सराफा बाजार की बात करें तो सोने का भाव पांच नवंबर को बाईस कैरेट के लिए प्रति दस ग्राम पचास हजार दो सौ साठ रुपए था। वहीं चौबीस कैरेट के लिए प्रति दस ग्राम इक्यावन हजार दो सौ साठ रुपए था। वहीं अगर हम चांदी की बात करें तो चांदी का भाव प्रति किलो बासठ हजार पांच सौ रुपए था। इसके अलावा राजधानी Patna में पेट्रोल की कीमत तिरासी दशमलव आठ दो रुपए प्रति लीटर थी। वहीं डीजल छिहत्तर दशमलव एक नौ रुपए प्रति लीटर था। व्हाट्सएप ने नए फीचर को किया रोल। व्हाट्सएप अब अपने नए फीचर पर काम कर रहा है, जिसके तहत ऐप के रिपोर्टिंग टूल में सुधार कर रहा है, जिसके परिणाम स्वरूप व्हाट्सएप अब अपने ऐप पर रिपोर्ट किए गए चैट से हाल के मैसेजेस की एक कॉपी रिसीव करेगा। यह फीचर एंड्रॉइड पर ऐप के बीटा वर्जन पर आउट किया गया है। इसके तहत जो चैट व्हाट्सएप पर रिपोर्ट किए जाएंगे उसके मैसेजेस की एक कॉपी व्हाट्सएप को भेज दी जाएगी। रिपोर्ट करने पर इस यूजर के सबसे हाल के संदेश व्हाट्सएप पर भेजे जाएंगे। आपको बता दें कि यह नया अपडेट व्हाट्सएप ग्रुप और बिजनेस चैट पर भी लागू होगा। गौहर खान ने अपने कथित बॉयफ्रेंड जैद दरबार संग की सगाई। पिछले कुछ दिनों से गौहर खान और जैद दरबार के रिलेशनशिप की चर्चा कई दिनों से चल रही थी। वहीं अब अभिनेत्री ने खुद भी सोशल मीडिया पर अपने रिलेशनशिप को सोशल कर दिया है और दोनों के साथ की तस्वीर को भी शेयर किया है। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें, गौहर खान ने जैद दरबार संग अब फोटो पोस्ट कर कंफर्म कर दिया है कि ये शादी के बंधन में बंधने वाली है। वहीं कैप्शन में गौहर ने अंगूठी बनाई है और लिखा है, मैंने हाँ कर दी है। साथ ही जैद दरबार भी खड़े नजर आ रहे हैं। कल हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब आप में से बहुत सारे यूजर ने हमें कमेंट करके दिया, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप में से जिन यूजर का कमेंट हमें अच्छा लगा है उनके नाम है Brajesh Tiwari, यो यो जी, Sonu Kumar, S G S entertainment, Bam Bam Kumar, Sonu Kumar, Amresh Chaudhary, Rajendra Prasad Singh, Vinod Kumar Mandal, Mohammad Shahzad Aqeel. इसके अलावा हमारी टीम को और भी लोगों के जवाब अच्छे लगे, मगर समय के अभाव के कारण हम उनका नाम नहीं ले पाए, लेकिन आप हमारे सवालों का जवाब देते रहे। हम कल आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की और आज का सवाल कुछ इस प्रकार है। आपके अनुसार मुख्यमंत्री नीतीश कुमार द्वारा बीते दिन आयोजित एक जनसभा में अपने आखिरी चुनाव का ऐलान करने का मुख्य कारण क्या हो सकता है? अपने जवाब हमें कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। अगर आप ये वीडियो हमारा यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। और अगर आप ये वीडियो हमारा फेसबुक पर देख रहे हैं तो इस वीडियो को लाइक करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। धन्यवाद।